दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कुछ यूनिक करियर ऑप्शन के बारे में जिन्हें आप 12th के बाद कर सकते हैं। दोस्तों आप में से कई सारे लोग होंगे जो क्रिएटिव होंगे, कुछ अलग करना चाहते होंगे, लोगों से हट के कुछ करना चाहते होंगे, कुछ यूनिक करना चाहते होंगे। तो ऐसे स्टूडेंट के लिए हम कुछ ऐसे कोर्सों को लाए हैं जिनमें आप अपना करियर बना सकते हैं। ये कोर्सेज कुछ यूनिक होने वाले हैं, ये करियर ऑप्शन जो आपके पास होने वाले हैं वो यूनिक होने वाले हैं और इन फील्ड में आप 12th के बाद अपना करियर बना सकते हैं। तो वो कौन से यूनिक करियर ऑप्शन है, अगर आप भी जानना चाहते हैं तो वीडियो बंद तक बने रहिए। आइए आज के इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों जब बात आती है यूनिक करियर ऑप्शन की तो उसमें पहले नंबर पे आता है आपका Data Scientist का। दोस्तों अगर आप एक Data Scientist बनना चाहते हैं तो आपका 12th में मैथ सब्जेक्ट होना कंपलसरी होता है। दोस्तों एक Data Scientist बेसिकली काम ये होता है कि इनको डाटा को एनालिसिस करना होता है, डाटा को स्टोर करना होता है और डाटा से रिलेटेड इनके सारा काम होता है। दोस्तों अगर आप एक Data Scientist बनना चाहते हैं तो 12th पास होना चाहिए, साथ ही साथ आप बीएससी कर सकते हैं या फिर बीटेक कर सकते हैं कंप्यूटर साइंस के फील्ड में, तब जाके आप आगे चल के Data Scientist के फील्ड में अपना करियर बना सकते हैं। बात करते हैं एक Data Scientist की एवरेज सैलरी की, तो लगभग 6 से 8 लाख रुपए पर ईयर तक आप कमा सकते हैं एक Data Scientist बन के। तो काफ़ी अच्छी सैलरी भी इसमें मिलती है आपको। और Data Scientist के फील्ड में अगर आप डिटेल्स में जानना चाहते हैं तो ऑलरेडी हमने वीडियो बना दिया है, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप जाके पूरे वीडियो को वॉच कर सकते हैं। दूसरा करियर ऑप्शन की बात करते हैं तो आता है आपका ब्लॉकचेन सोल्यूशन आर्किटेक्ट या फिर ब्लॉकचेन इंजीनियर्स की। दोस्तों यूनिक करियर ऑप्शन की बात करते हैं तो 12th के बाद इसमें आप करियर बना सकते हैं। इस करियर के बनाने के लिए भी आपका 12th में मैथ सब्जेक्ट आपका कंपलसरी होता है, यानी कि 12th पास होना चाहिए, 12th आपका पीसीएम यानी कि फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ होना चाहिए। साथ ही साथ बीएससी कर सकते हैं या फिर बीटेक कर सकते हैं कंप्यूटर साइंस के फील्ड में। इसके बाद आगे चल के आप Data Scientist, मशीन लर्निंग या फिर एनी, अ, कोई भी ऐसा जो फील्ड होता है उसमें आप अपना इंटर्नशिप वगैरह लेके आसानी से इस फील्ड में करियर बना सकते हैं। कितनी सैलरी मिलती है एक ब्लॉकचेन सोल्यूशन आर्किटेक्ट या फिर ब्लॉकचेन इंजीनियर की, तो लगभग 3 से 8 लाख रुपए पर ईयर तक आप इस फील्ड में करियर बना सकते हैं और पा सकते हैं सैलरी वगैरह। तीसरा करियर ऑप्शन आता है बायोलॉजी वाले स्टूडेंट के लिए, यानी कि आप फूड टेक्नोलॉजिस्ट बन सकते हैं। फूड टेक्नोलॉजिस्ट की सैलरी वगैरह की बात करते हैं तो काफ़ी अच्छी होती है। फूड टेक्नोलॉजी में करियर बनाना चाहते हैं तो आपका बायोलॉजी होना कंपलसरी होता है, यानी कि पीसीबी और पीसीएम वाले स्टूडेंट इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। हालांकि दोनों ही स्टूडेंट इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं, पर पीसीबी अगर आपका रहता है तो आपको ज़्यादा हेल्प मिलती है इसके पढ़ाई के दौरान। बात करते हैं इसके लिए क्वालिफिकेशंस क्या होनी चाहिए, तो आपका 12th पास होना चाहिए, 12th में आपका साइंस स्ट्रीम होना चाहिए और इसके बाद आपको बीटेक करना होता है या फिर बीएससी कर सकते हैं फूड टेक्नोलॉजी या फिर फूड इंजीनियरिंग में। इसके बाद बात करते हैं इनकी सैलरी की, तो लगभग 5 से 8 लाख रुपए तक कमा सकते हैं एक फूड टेक्नोलॉजिस्ट बन के। तो काफ़ी बेस्ट करियर ऑप्शन होता है आपके पास, आप चाहे तो इस फील्ड में अपना करियर बना सकते हैं। नेक्स्ट जो यूनिक करियर ऑप्शन आता है बायोलॉजी वाले स्टूडेंट के लिए सिर्फ होता है करियर ऑप्शन, जिसे बोलते हैं न्यूट्रिशियंस या फिर डाइटिशियन।
दोस्तों न्यूट्रिशन और डाइटिशियन होते हैं वो आपको न्यूट्रिशन से या फिर आपको डाइट से रिलेटेड चीज़ें आपको बताते हैं कि आपको वजन घटाना है तो कौन सी डाइट लेनी चाहिए, वज़न बढ़ाना है तो कौन सी डाइट लेनी चाहिए। ये सारी चीज़ें यानी कि डाइट से रिलेटेड चीज़ें आपको बताते हैं। कब बता पाते हैं? जब इन पे आपको आप पूरी तरह से इस पर पढ़ाई करते हैं, रिसर्च करते हैं, सारी चीज़ें करते हैं। क्या होना चाहिए क्वालिफिकेशन? अगर आप न्यूट्रिशन या फिर डाइटिस्ट बनना चाहते हैं तो आपका 12th पास होना चाहिए। 12th में आपका पीसीबी यानी कि फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी सब्जेक्ट होना कंपलसरी होता है। इसके बाद आपको बीएससी न्यूट्रिशन डाइटिस्ट कोर्स कर सकते हैं या फिर बीएससी होम साइंस कोर्स को कर सकते हैं। और बात करते हैं इनकी सैलरी की, तो एक एवरेज सैलरी इनकी दी जाती है लगभग 4 से 8 लाख रुपए तक आप कमा सकते हैं एक न्यूट्रिशन या फिर डाइटिस्ट बन के। नेक्स्ट करियर की बात करते हैं तो नेक्स्ट करियर ऑप्शन आता है आपका एनिमेटर का। दोस्तों एनिमेटर के बारे में आपने ज़रूर सुना होगा, जो कि गेम को डिज़ाइन करते हैं या फिर कॉमर्शियल जो काम होता है या फिर वीडियो गेम्स को डिज़ाइन करना हो गया, फिल्म को या फिर कोई भी शो वगैरह हो गया या फिर कोई भी वेबसाइट हो गई, सोशल मीडिया हो गया, इस पर वे एनिमेशन वगैरह या फिर कार्टून जैसे वीडियो वगैरह को बनाते हैं। इन्हें कहा जाता है एनिमेटर। अब आप इस फील्ड में अगर आप करियर बनाना चाहते हैं तो क्या कर सकते हैं और कौन से स्टूडेंट है इसके अप्लाई कर सकते हैं? तो कोई भी स्टूडेंट अगर आपने 12th पास के लिए है, साइंस, कॉमर्स, आर्ट किसी भी स्ट्रीम से हैं तो आप इसमें अपना करियर बना सकते हैं। क्या होना चाहिए क्वालिफिकेशंस? तो आप बीसीए कर सकते हैं या फिर बीएफए यानी कि bachelor of fine art animation के फील्ड में, या फिर बीएससी एनिमेशन कोर्स होता है जिसे आप कर सकते हैं और इस कोर्स को करके आप इस फील्ड में करियर बना सकते हैं। सैलरी कितनी मिलती है? लगभग 5 से 8 लाख रुपए तक आप इस फील्ड में करियर बना के सैलरी पा सकते हैं। काफ़ी बेस्ट करियर ऑप्शन आपके पास होता है और ये बेस्ट करियर ऑप्शन में अपना करियर बना के भी आप अच्छे अर्निंग कर सकते हैं। कुछ टॉप लेवल के कोर्स होते हैं, कुछ यूनिक करियर ऑप्शन है। 12th पास करने के बाद इन फील्ड में चाहे तो अपना करियर बना सकते हैं और ये यूनिक कोर्सेस जो हैं इनके करने के बाद स्टार्टिंग सैलरी तो आपकी काफ़ी कम हो सकती है, लेकिन अगर आप इसमें और भी काम करते जाते हैं, जैसे आपका एक्सपीरियंस बढ़ता रहेगा, इसमें आप लाखों रुपए मंथली के कमा सकते हैं। आई होप आज की जानकारी अच्छी लगी, ये वीडियो आपको हेल्पफुल लगा होगा और ऐसे ही जानकारी के लिए चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर ले। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।